बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, धनक चैनल की तरफ से खुश आमदीद। नाज़रीन, आज हम मटर पुलाव बनाएंगे। तो मटर पुलाव बनाने के लिए मैं इसमें मटर और टमाटर जो हैं वो फ्रोज़न इस्तेमाल करूँगी। तो क्योंकि आजकल के हालात ऐसे हैं कि रोज़ बाज़ार नहीं जाया जाता, तो इसलिए मैंने ये चीज़ें घर में स्टॉक की हुई हैं थोड़ी। तो उम्मीद है कि आपको मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, लाइक करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो आइए फिर हम आज की ये रेसिपी स्टार्ट करते हैं, मटर पुलाव। जी नाज़रीन, ये एक दरमियाना साइज़ प्याज है जो मैंने काट के तो ऑयल में डाल दिया। अभी ये थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा तो इसमें मटर और टमाटर वगैरह डालती हूँ। ये प्याज जो है हल्के हल्के से ब्राउन होने स्टार्ट हो गए हैं। अब इसमें मैंने ये साबुत मसाला डाल दिया। और इसके साथ ये लहसुन, और अदरक। लहसुन और अदरक भी अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। ये इसमें टू टेबल स्पून मैंने नमक शामिल कर दिया और इसके साथ ये हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और ये वन स्पून कुटी हुई सुरख मिर्च, और इसके साथ ये थोड़ी सी इमली, आठ दस गुठलियाँ होंगी ये अंदाज़न। चाहें तो इसको भगो के भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने तो इसी तरह से डाल दी। ये अभी इसमें इसकी गुठलियाँ जो हैं वो अलग अलग हो जाएंगी। और इसके साथ ये एक टमाटर, जी, ये मसाला जो है वो बन गया। अब इसमें हमने ये मटर डाल दिया। मटर मटर जो है वो फ्रोज़न है। मटर डाल के इसको हमने दो मिनट के लिए ढाँप दिया। जी, दो मिनट हो गए, ये देखें। अब इसको थोड़ा सा हम गलने देते हैं ताकि जो मटर हैं वो सख्त ना रहें बीच में। वैसे तो ये नरम ही है। जी, ये देखें, ये हो गया। अब इसमें हमने चार गिलास पानी डाल लेना है। जी, और इसको ढाँप देते हैं जितनी देर ये पकने नहीं लग जाता। जी, ये पानी है जो पकने लग गया। अब इसमें हमने चावल डाल देने। अगर तो हम इसमें पानी थोड़ा कम डालते तो फिर हम इसको ढाँप के पकाते, लेकिन अभी हमने पानी दो ग्लास चावल है और उसमें चार ग्लास पानी डाला तो इसको ढांपेंगे नहीं, बल्कि इसी तरह से इसको पकने देते हैं। जी, ये देखिए नाजरीन, जो पानी है वो ड्राई हो गया, बिल्कुल हल्का सा रह गया। तो अब हम इनको दम दे देते हैं। और दम देने से पहले ये थोड़ा सा लीमू और सब्ज़ मिर्च ये इसके ऊपर डाल दी।
और इसको हमने दस मिनट के लिए ढाँप दिए। ये चावल जो हैं पुराने, इसलिए इनको थोड़ा ज़्यादा दम आता है। वैसे पाँच मिनट भी काफ़ी होता है अगर नए चावल हों तो। जी नाजरीन, दस मिनट हो गए। अब हम दम खोल के देखते हैं। ये देखें, ये दम आने की ये निशानी होती है कि चावल ऊपर को खड़े खड़े से हो जाते हैं। और ये लीमू और सब्ज़ मिर्चों की वजह से बहुत प्यारी खुशबू आ रही है इनकी। अभी इसको हम डिश आउट करते हैं। जी तो नाजरीन, ये देखें हमारा मज़ेदार सा मटर पुलाव तैयार है और बहुत आसान सा तरीका है ये और बहुत मज़े का बनता है। तो आप भी ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको भी ज़रूर पसंद आएगी ये रेसिपी। तो इसके साथ ही अब मुझे इजाज़त दीजिए, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।